Guys, welcome back to my channel NCERT Blaster. कैसे हो बच्चा लोग? अच्छे से पढ़ाई चल रही है ना? Hope you are doing well. और आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो, उससे पहले हम लोग जो है थोड़ा सा पीछे चलते हैं एंड क्विक रिवीजन करते हैं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? लास्ट क्लास में हम लोगों ने प्लैनेट्स पढ़ना स्टार्ट किया था और हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि प्लैनेट्स जो होते हैं वो कहाँ पर रहते हैं, कहाँ पर रिवॉल्व करते हैं सोलर सिस्टम में, वो रिवॉल्व करते हैं ऑर्बिट्स में, ठीक है। कहाँ पे करते हैं? They revolve in the orbits. Orbits क्या होती है? एक सर्कुलर पाथ होती है, ठीक है। ऑर्बिट्स क्या होती है? आ, इस तरीके से एक सर्कुलर पाथ होती है जिसमें क्या करते हैं, अलग अलग प्लैनेट्स जो है वो अलग अलग प्लैनेट्स जो है वो रिवॉल्व करते हैं, ठीक है, इन द सोलर सिस्टम। इसके अलावा हम लोगों ने देखा था कि जो सबसे नियरेस्ट प्लैनेट है फ्रॉम द सन और to the sun we can say, वो क्या है, मर्क्यूरी है। और मर्क्यूरी को कितना टाइम लगता है अपना एक साइकिल सन के अराउंड कंप्लीट करने में? 88 डेज, ठीक है। Mercury takes 88 days to complete its one cycle around sun, ठीक है। एक अट्ठाईस एटी एट डेज में क्या करती है मर्क्यूरी सन के एक चक्कर लगाती है, सिंपल वर्ड्स में। इसके अलावा हम लोगों ने वीनस के बारे में देखा था कि वीनस को क्या बोलते हैं, अर्थ ट्विन बोला जाता है, अर्थ की ट्विन सिस्टर, अर्थ की जुड़वा बहन बोला जाता है। देन हम लोगों ने देखा था कि प्लूटो जो था, Pluto is now a dwarf planet, जबकि पहले उसको हम एक पूरे के पूरे फुल प्लेनेट के नंबर पे काउंट करते थे, ठीक है। पहले ये माना जाता था कि नौ प्लैनेट्स है और अब प्लूटो को जब ड्वार्फ प्लेनेट में काउंट करने लगे हैं तो ये मानते हैं कि अब कितने प्लैनेट्स हैं, एट प्लैनेट्स हैं। तो Pluto is what, is Pluto planet? यदि ये क्वेश्चन आता है कि प्लूटो प्लैनेट है कि नहीं, तो no, Pluto is not a planet, rather Pluto is a dwarf planet, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना, ये भी इंपॉर्टेंट होता है। चलो आगे चलते हैं हम लोग अर्थ की तरफ, ठीक है। देखो अर्थ क्या होता है, the earth is the third nearest planet to the sun. Earth क्या है हमारा, अर्थ हमारा प्लेनेट है जिसमें हम रहते हैं, ठीक है। वेट अ मिनट, ठीक है, चलो। हम्म तो अर्थ क्या है, अर्थ वो प्लेनेट है जिसमें हम रहते हैं, आप रहते हो, मैं रहती हूँ, सभी रहते हैं हम, ठीक है। और अर्थ क्या है, earth is the third nearest planet to the sun. Sun से कितनी दूरी पर है, आ, कितने नंबर पे मतलब उसका डिस्टेंस आता है, तो थर्ड नंबर पे आता है, ठीक है। फर्स्ट किसका है, सबसे नियरेस्ट है मर्क्यूरी, देन वीनस एंड उसके बाद थर्ड नंबर पे कौन है, हमारा अर्थ है, ठीक है। In size it is the fifth largest planet, ठीक है। सन कौन से नंबर का लार्जेस्ट प्लेनेट है, ठीक है, फिफ्थ लार्जेस्ट प्लेनेट है। मतलब among eight planets of the solar system हम लोग अर्थ को कौन सा रैंक देंगे, फिफ्थ रैंक देंगे, ठीक है। टोटल आठ प्लेनेट्स है जिसमें हम अर्थ को कौन सा रैंक देंगे, अर्थ को हम फिफ्थ रैंक देंगे। It is slightly flattened at poles, ठीक है। ये पोल्स के पास क्या होता है ना, थोड़ा सा फ्लैटेंड होता है, मतलब थोड़ा सीधा सीधा सा रहता है। That is why its shape is described as a geoid shape, ठीक है। कौन सा शेप बोलते हैं हम इसको, जियोइड शेप बोला जाता है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इट इज़ रियली इंपॉर्टेंट, ठीक है।
ये क्या है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अर्थ का जो शेप है वो क्या है, जियोइड है। इसको आप मार्क करके चलो, इट इज़ रियली इंपॉर्टेंट। ये आपसे क्वेश्चन में आ सकता है कि अर्थ का शेप क्या है, तो जियोइड होता है। Geoid means an earth like shape, ठीक है। जियोइड का एक्चुअली मतलब ही होता है कि अर्थ के जैसा जो शेप होता है वो। अच्छा, do you remember what is the satellite of earth? ठीक है, जिसको जिसको नाम याद होगा कि अर्थ का सैटेलाइट क्या है तो वो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे। इसके अलावा जो भी डाउट्स आते हैं वो भी आप लोगों को कमेंट करना ताकि हम अच्छे तरीके से क्लियर कर सकें। और हम लाइन टू लाइन इसीलिए पढ़ रहे हैं ताकि आपका पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Conditions favourable to support life are probably found only on the earth, ठीक है। मतलब लाइफ जो है ना, ज़िंदगी जो है वो सिर्फ और सिर्फ अर्थ में अभी तक के मिल पाई है। बाकी सारे प्लैनेट्स में इंसान रहते हैं या नहीं रहते हैं, वो सांस लेते हैं, वो पानी पीते हैं, वो खाना खाते हैं, वो ज़िंदा रहते हैं कि नहीं रहते हैं, ये चीज़ें हमको नहीं पता। हमको अभी तक के यही पता चला है कि सिर्फ और सिर्फ अर्थ में लाइफ एग्जिस्ट करती है, मतलब ह्यूमंस होते हैं, एनिमल्स होते हैं, प्लांट्स होते हैं, ठीक है, पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी होती है। The earth is neither too hot nor too cold, ठीक है। मतलब अर्थ जो है वो कैसा प्लेनेट है, अर्थ ऐसा प्लेनेट है कि वो बहुत ज़्यादा हॉट भी नहीं है और बहुत ज़्यादा कोल्ड भी नहीं है, ठीक है। मतलब ना बहुत ज़्यादा ठंडा है ना बहुत ज़्यादा गर्म है, ह्यूमन बींग्स के सर्वाइव करने के लायक ठीक है। It has water and air. और क्या है भाई अर्थ में हमारे, आप सबको पता है कि अर्थ के पास क्या है, वाटर है, पानी की सबको प्यास लगती है, ठीक है। वाटर एंड एयर है, ऑक्सीजन की सांस लेने की सबको ज़रूरत होती है। यदि हमको पानी ना मिले, हमको ऑक्सीजन ना मिले, एयर ना मिले, तो ऑब्वियसली हमारी डेथ हो जाएगी। तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ अर्थ को ऐसा प्लेनेट माना गया है जिसमें लाइफ पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पे वाटर एंड एयर दोनों ही प्रेजेंट है, ठीक है। Which are very essential for our survival. आप सबको पता है कि water and air are really very essential, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे सर्वाइवल के लिए, हमारे ज़िंदा रहने के लिए। The air has life supporting gases like oxygen, ठीक है। एयर में क्या होता है भाई, एयर में सबसे इंपॉर्टेंट गैस होती है जो कि लाइफ को सपोर्ट करती है, वो है अपनी क्या, ऑक्सीजन, ठीक है। आप सबको पता है, आप लोगों ने देखा भी होगा मूवी में, मूवीज़ में, या आपकी मम्मी के साथ यदि आप सीरियल्स देखते हो तो उसमें देखा होगा कि भाई पेशेंट जो है उसको ऑक्सीजन दो, ऑक्सीजन दो करके, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है लाइफ के लिए, ठीक है। तो वो कहाँ पर मिलता है, वो अर्थ के एयर में प्रेजेंट है, अर्थ के एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन गैस प्रेजेंट है। Because of these reasons the earth is unique planet in the solar system. इसीलिए हमारा अर्थ क्या है, पूरे के पूरे सोलर सिस्टम का एक यूनिक प्लेनेट है, ठीक है। मतलब इसकी कुछ अपनी स्पेसिफिकेशन है, कुछ खासियत है। आगे चलते हैं। From the outer space the earth appears blue because its two third surface is covered by water. देखो यदि आ, लोग स्पेस में जाके, जैसे नासा वगैरह आप लोगों ने सुना होगा शायद, तो वहाँ पर से जब लोग क्या करते हैं ना, स्पेस में जाते हैं, ऊपर जाते हैं, ऊपर जाके जब देखते हैं ना कि अर्थ कैसा अपीयर हो रहा है, तो अर्थ क्या होता है, अर्थ बिल्कुल ब्लूइश अपीयर होता है, ठीक है। कैसा अपीयर होता है अर्थ, ब्लूइश अपीयर होता है। क्यों ब्लूइश अपीयर होता है? क्योंकि अर्थ जो है ना हमारा, उसका अप्रॉक्स टू थर्ड, ठीक है, मतलब तीन में से दो हिस्सा जो है उसमें पानी है। अर्थ के टू बाई थर्ड पार्ट में क्या है, पानी है, ठीक है। सपोज तीन नंबर का आपका टेस्ट चल रहा है जिसमें आपको दो नंबर मिल गया, तो आप यही सोचोगे ना कि आपको अच्छा खासा मिल गया है, ठीक है, तीन में से दो मिल गए हैं। तो उसी तरीके से तीन पार्ट में से दो पार्ट में क्या है, अर्थ के वाटर है, जिस वजह से वाटर क्या होता है, ब्लूइश अपीयर होता है। और इसी वजह से earth is also known as, earth को हम और क्या बोलते हैं, ब्लू प्लेनेट भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं अर्थ को, ब्लू प्लेनेट बोलते हैं। तो इसको भी आपको मार्क करके चलना है। क्या मार्क करके चलना, इंपॉर्टेंट मार्क करके चलना है। आपसे ये क्वेश्चन आ सकता है कि which planet is known as blue planet, तो अपना अर्थ जिसमें हम रहते हैं, आप रहते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, ब्लू प्लेनेट बोलते हैं। चलो आगे चलते हैं। द मून, मून क्या है भाई, our earth has only one satellite that is the moon. हमारे अर्थ का जो सैटेलाइट है उसका क्या नाम है, आ, उसका नाम है मून, ठीक है। अर्थ क्या है, मून क्या है, हमारे अर्थ का क्या है, a one and only satellite है, ठीक है। एक इकलौता सैटेलाइट है अर्थ का, उसको क्या बोला जाता है, मून बोला जाता है। Its diameter is only one quarter that of the earth. इसका डायामीटर क्या है, अर्थ का वन क्वार्टर है। अब वन क्वार्टर का क्या मतलब होता है, देखो वन क्वार्टर का क्या मतलब होता है, इस बात को समझने की कोशिश करना। वन क्वार्टर ये लिखा हुआ है ना, वन क्वार्टर का सीधा सीधा मतलब होता है वन बाई फोर, ठीक है। क्वार्टर का मतलब होता है फोर और वन क्वार्टर का मतलब है होता है one by four, that is equals to twenty five percent, ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो हमारा जैसे कि अर्थ का जितना डायामीटर होता है ना, आप लोगों को शायद पता हो कि डायामीटर क्या होता है। तो जैसे कि ये एक सर्कल है तो इसका जो ऐसा लेंथ होगा ना पूरा का पूरा, मतलब जो एक पॉइंट को, जो सर्कल का जो पॉइंट होता है, ठीक है, वहाँ से यदि दोनों साइड को जो कनेक्ट करती है जो लाइन, उसको हम डायामीटर बोलते हैं। तो अर्थ, सपोज ये अर्थ का डायामीटर है तो मून का डायामीटर अर्थ के डायामीटर का वन बाई फोर्थ होगा, या सिंपल वर्ड्स में बोले तो ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा। It appear so big because it is nearer to our planet than other essential bodies. देखो मैंने पहले भी बताया था कि स्टार्स हमको बहुत ही छोटे-छोटे दिखाई देते हैं क्योंकि वो हमसे बहुत ज़्यादा दूर हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा दूर है। लेकिन मून हमको साइज़ में थोड़ा बड़ा दिखाई देता है। क्यों दिखाई देता है? क्योंकि मून जो है वो अर्थ के काफ़ी ज़्यादा पास है, ठीक है। It is about three lakh eighty four thousand four hundred kilometres away from us, ठीक है। तो मून की जो दूरी है अर्थ से वो कितनी है, three lakh eighty four thousand and four hundred kilometres. ये भी आपको इंपॉर्टेंट मार्क करके चलना है भाई, ठीक है। और यहाँ पे सॉरी थोड़ा सा हौच पौच हो गया, वापस से ट्राई करते हैं। चलो ये है जो आपके मून की दूरी है, किससे, अर्थ से है, ठीक है। और इसको क्या मार्क करके चलना है हमको, इंपॉर्टेंट मार्क करके चलना है। तो एक बार फिर से समझो कि अर्थ मून से कितना, मतलब मून अर्थ से कितना दूर है, three lakh eighty four thousand four hundred kilometres. और जो मून का डायामीटर है वो अर्थ के डायामीटर का कितना है, मून का डायामीटर अर्थ के डायामीटर का वन बाई फोर्थ है, वन क्वार्टर है, is equals to twenty five percent है, ठीक है। मतलब चार हिस्से में से एक हिस्सा है।
आगे देखते हैं। Now you can compare the distance of the earth from the sun and that of moon. तो अब हम लोग जो है सन की डिस्टेंस अर्थ के साथ एंड अर्थ की मून के साथ कंपेयर कर सकते हैं। ये आपका टास्क है, ये आप लोग करो एंड करके बताओ कमेंट सेक्शन में, ठीक। The moon moves around the earth in about twenty seven days, ठीक है। चलो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मून क्या करते हैं पता है आप लोगों को, जैसे अर्थ होता है ना, अर्थ जो है वो सन के ऑल अराउंड रिवॉल्व करता है, सिमिलरली जो मून होता है ना, मून वो अर्थ के अराउंड रिवॉल्व करता है, ठीक है। सन जो सन के अराउंड अर्थ रिवॉल्व करती है, देखो सब मतलब आ, एक बार फिर से समझो इस बात को। अर्थ किसके रिवॉल्व अराउंड करती है, अर्थ किसके चारों तरफ घूमती है, सन के चारों तरफ घूमती है। उसी तरीके से मून किसके चारों तरफ घूमती है, मून जो है वो अर्थ के चारों तरफ घूमती है, ठीक है। और मून को अर्थ के, हमारे प्लेनेट के चारों तरफ घूमने में, रिवॉल्व करने में जो टाइम लगता है वो होता है ट्वेंटी सेवन डेज़ का। कितना टाइम होता है? ट्वेंटी सेवन डेज़ का। It takes exactly the same time to complete one spin, ठीक है। एक चक्कर लगाने में इसको सत्ताईस दिन लगते हैं, ट्वेंटी सेवन डेज। और ये अपना खुद का भी एक स्पिन कर लेती है, अपना खुद का एक रोटेशन कर लेती है। As a result only one side of the moon is visible to us on the earth. देखो मून क्या करती है, अर्थ के चारों तरफ भी रिवॉल्व कर रही है और अपने खुद में भी वो गोल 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 घूम रही है। इसी वजह से क्या होता है कि हमको अर्थ, मून का हमेशा एक ही साइड दिखता है, दूसरा साइड नहीं दिखता। आप लोगों ने अभी चंद्रयान के बारे में जानते होंगे, जो भी जिसको भी थोड़ा बहुत नॉलेज हो तो वो जानता होगा कि मून का सिर्फ और सिर्फ एक ही साइड अर्थ से हमको विजिबल होता है, क्योंकि मून क्या करती है, अर्थ के अराउंड भी घूमती है, साथ में अपने स्पिन में भी रोटेट करती है। और मून को अर्थ के अराउंड घूमने में कितना टाइम लगता है, मून को अर्थ के अराउंड घूमने में जो टोटल टाइम लगता है वो है ट्वेंटी सेवन डेज का, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अपन। The moon does not have conditions favourable for life. देखो मून जो है वो किसका सैटेलाइट है, अर्थ का सैटेलाइट है। अर्थ में क्या है, लाइफ पॉसिबल है, लेकिन मून में लाइफ पॉसिबल नहीं है। इस बात का आप लोग ध्यान में रखना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अर्थ में लाइफ पॉसिबल है और मून अर्थ का सैटेलाइट है तो मून में भी लाइफ पॉसिबल होगी। मून में लाइफ पॉसिबल नहीं है, मून में इंसान जिंदा नहीं रह सकता जैसा कि धरती पर रह सकते हैं, अर्थ में रह सकते हैं। अब मून में क्या क्या चीज़ें हैं, इट हैज़ माउंटेन्स, मून में बहुत बड़े माउंटेन्स हैं, प्लेन्स हैं, ठीक है, प्लेन मतलब प्लेन सरफेसेस जो होती है वो है, डिप्रेशंस है, गड्ढे हैं on its surface. These cast shadows on the moon surface. Look at the full moon and observe the these shadows, ठीक है। ये जो मून वगैरह होता है ना, इसको आप लोग थोड़ा सा किसी के पास यदि टेलीस्कोप हो या इस तरीके से बाइनोक्यूलर यदि हो ना, तो आप लोग छत में जाके फुल मून डे वाले दिन थोड़ा ऑब्जर्व करना, आपको हल्के फुल्के डिप्रेशंस दिखेंगे उसमें, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा हम लोग कुछ चीज़ें देख लेते हैं। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो है ना आपके, इसको हम लोग थोड़ा बाद में करते हैं।
ठीक है, ये सैटेलाइट वगैरह अपन लोग देखेंगे। हम्म, चलो क्या करना चाहिए भाई इस वीडियो को, चलो ठीक है थोड़ा सा लंबा ही कर लेते हैं इस वीडियो को। एस्टेरॉयड, एस्टेरॉयड क्या होता है भाई? Apart from the stars, planets and satellites, there are numerous tiny bodies which also move around the sun. देखो स्टार्स, स्टार्स होते हैं आ, हमारे स्पेस में, प्लैनेट्स होते हैं, सैटेलाइट्स होते हैं, उनके अलावा भी कुछ चीज़ें होती है जो कि सोलर सिस्टम में घूमती रहती है, स्पेस में घूमती है, उसको क्या बोलते हैं? एस्टेरॉयड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एस्टेरॉयड। अभी अभी एक बड़ा सा एस्टेरॉयड अर्थ से टकराने वाला था, आपने सुना होगा दुनिया ख़त्म हो जाएगी, इस तरीके के जो है रूमर्स फैल रहे थे, ठीक है, ऐसा कुछ हुआ तो नहीं अभी तक के। तो ऐसे कुछ एस्टेरॉयड्स होते हैं जो बहुत बड़े बड़े शेप में होते हैं। They are found between the orbits of Mars and Jupiter. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एस्टेरॉयड्स बेसिकली मिलते कहाँ पर है, तो एस्टेरॉयड्स जो हैं वो मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट्स के बीच में मिलते हैं, ठीक है। कहाँ पे मिलते हैं ये, इसको फिर से मार्क करके चलना इंपॉर्टेंट, अपने बुक में आप लोग मार्क करना। वो कहाँ पर मिलते हैं? मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट्स के बीच में मिलते हैं, ठीक है। देखो थोड़ा सा अपन ऊपर आते हैं, ये देखो ये जो है ना अपना, ये एस्टेरॉयड के बेल्ट्स है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, मार्स है और इधर क्या है, जुपिटर है। तो मार्स और जुपिटर के बीच में हमको क्या दिख रहा है, एस्टेरॉयड बेल्ट दिख रहा है, ठीक है। तो इसी पोजीशन में क्या मिलते हैं हमको, एस्टेरॉयड्स मिलते हैं, ठीक। इसके अलावा फिर अपन आते हैं, They are found between the orbits of Mars, Mars and Jupiter. Scientists are of the view that asteroids are parts of a planet which exploded many years back. Scientists ये भी मानते हैं कि एस्टेरॉइड्स जो है ना वो प्लैनेट के कुछ पार्ट होते हैं जो टूट टूट कर टूट टूट कर एक साथ जम जाते हैं, ठीक है। इस तरीके से हम समझ सकते हैं। इसके अलावा फिर हम अपन आगे बढ़ते हैं। देखो ये फिगर 1.5 जो है वो आपका क्या दिखा रहा है, एस्टेरॉयड दिखा रहा है एक समझ, ठीक है। इस तरीके से एस्टेरॉइड्स होते हैं, बड़े बड़े पत्थर टाइप के होते हैं, ठीक है, रॉक फॉर्म में होते हैं। फिर अपन आते हैं मेटेरॉइड्स में। The small pieces of rocks which move around the sun are called meteoroids, ठीक है। मेटेरॉइड्स क्या होते हैं, small pieces of what, rocks, ठीक है, small pieces of rocks which which move around the sun are called meteoroids. Meteoroids ऐसे पत्थर होते हैं, ऐसे रॉक्स होते हैं जो सन के ऑल अराउंड मूव करते रहते हैं। Sometimes this meteoroids come near earth and tend to drop upon it. कई बार क्या होता है ना कि मेटेरॉइड जो है वो अर्थ के आसपास भी आ जाते हैं और ऐसा लगता है कि अर्थ में ही गिर जाएंगे, ड्रॉप हो जाएंगे। During this process due to friction with the air they get get heated up and burn. तो इसमें क्या होता है कि जब एयर भी मिल जाता है या ऊपर का जो एटमॉस्फेयर है वो फेवरेबल नहीं होता तो वो मेटेरॉइड्स क्या होते हैं, हीट हो जाते हैं और उस प्रोसेस की वजह से वो बर्न हो जाते हैं, ठीक है। It causes a flash of light, जिसकी वजह से कई बार जो है आ, हमको अर्थ में एक लाइट के फ्लैश, मतलब ऐसा लगता है किसी ने फ्लैश दिखाया है टाइप से। Sometimes a meteor without being completely burnt falls on the earth and creates a hollow. कई बार क्या होता है कि ना मेटेराइट्स जो होते हैं ना वो बिना जले, मतलब बिना ख़त्म हुए या बिना कम्प्लीटली बर्न हुए जो है धरती पे, अर्थ पे गिर जाते हैं और एक होल टाइप से एक हॉलो स्पेस क्रिएट कर देते हैं, ठीक है, जहाँ पर भी गिरते हैं। Did you see a whitish board, whitish broad band like a white glowing path across the sky on a clear starry night, ठीक है। तो ये आप लोगों ने देखा होगा कुछ बैंड टाइप से दिखता है, ब्रॉड टाइप का, ठीक है, क्लियर नाइट में देखना आप लोग। It is a cluster of millions of stars, बहुत सारे आपको स्टार्स लगेंगे, मिलेंगे, ठीक है। ये जो है ये कई बार आपके वॉलपेपर्स वगैरह में भी होते हैं, ठीक, ये गैलेक्सी वाला जो है ना जो हम पढ़ने वाले हैं, तो इस तरीके का स्ट्रक्चर और कुछ नहीं तो अपना वॉलपेपर इमेजिन कर लो, ठीक, थ्री डी वॉलपेपर्स में होते हैं। This band is the Milky Way galaxy. इसको क्या बोलते हैं, ये जो दिखता है ना बहुत सारे स्टार्स हैं एक साथ, कुछ वाइटिश वाइटिश दिख, दिख रहा है, तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोलते हैं मिल्की वे गैलेक्सी, ठीक है। देखो हमारा जो सोलर सिस्टम है वो भी एक गैलेक्सी में, और हमारी जो गैलेक्सी उसका नाम है Milky Way galaxy. Our solar, our solar system is a part of this galaxy. तो हमारा जो सोलर सिस्टम है जिसमें हम अर्थ भी आता है, वो सोलर सिस्टम कौन से गैलेक्सी का पार्ट है, तो वो सोलर सिस्टम जो है वो आपका मिल्की वे गैलेक्सी का पार्ट है, ठीक है, मिल्की वे गैलेक्सी का पार्ट है। इसके अलावा in ancient India it was imagine to be a river of light. इसको क्या बोला जाता था, रिवर ऑफ लाइट बोला जाता था, ठीक है, लाइट की नदियाँ बोली जाती थी। फ्लोइंग इन द स्काई, जो कहाँ फ्लो हो रहा है, स्काई में फ्लो हो रहे हैं। Thus it was named as Akash Ganga. Milky Way galaxy को और क्या बोलते थे, आकाश गंगा बोलते हैं, ठीक है। गंगा क्या है, एक रिवर है जो फ्लो होती है, उसी तरीके से मिल्की वे गैलेक्सी को भी माना जाता था कि वो आकाश में फ्लो होती हुई, स्काई में फ्लो होती हुई एक रिवर है, तो इसको आकाश गंगा भी बोलते हैं, ठीक है। A galaxy is a huge system of billions of stars. देखो गैलेक्सी क्या होती है, अब देखो एक और नई चीज़ है भाई कि गैलेक्सी क्या होती है, तो galaxy is a huge system, बहुत बड़ा सिस्टम है ऑफ बिलियंस ऑफ स्टार्स, जिसमें billions of billions of stars होते हैं and clouds of dust and gases. और क्या होते हैं, बादल होते हैं, किसके बादल होते हैं, क्लाउड्स होते हैं डस्ट के और गैसेस के। There are millions of such galaxies that make the universe, ठीक है। तो बहुत सारे गैलेक्सीज मिलके क्या बनाते हैं, यूनिवर्स बनाते हैं। देखो इस चीज़ को समझने की आप लोग कोशिश करो थोड़ा। बहुत सारे सोलर सिस्टम मिलके एक गैलेक्सी में आते हैं, ठीक है। बहुत सारी गैलेक्सीज मिलके क्या करती है, एक यूनि मतलब पूरे के पूरे यूनिवर्स का फॉर्मेशन करती है। और आ, हमारा जो प्लेनेट है, हमारा जो अर्थ है, वो जिस गैलेक्सी में उसका नाम है मिल्की वे, उसको बोला जाता है आकाशगंगा भी बोलते हैं, ठीक है। It is difficult to imagine how big the universe is. हम लोग इमेजिन भी नहीं कर सकते कि हमारा यूनिवर्स कितना बड़ा है। Scientist are still trying to find out more and more about it. Scientist इसके बारे में और भी ज़्यादा खोज रहे हैं। We are not certain about its size but we know that all of us, you and I, belong to this universe, ठीक है। हम नहीं जानते कि यूनिवर्स कितना बड़ा है साइज में, हो सकता है हम जितना सोच भी नहीं पा रहे हैं उससे भी बड़ा है, लेकिन हमको एक चीज़ पता है कि आप, मैं या कोई भी हमारे आसपास जो भी है, वो सब के सब इसी यूनिवर्स का पार्ट है, ठीक है। तो एक यूनिवर्स के अंदर क्या आता है, बहुत सारी गैलेक्सीज आती है, बहुत सारी गैलेक्सीज के अंदर क्या आता है, सोलर सिस्टम आता है, सोलर सिस्टम के अंदर प्लैनेट्स आते हैं और उसी प्लैनेट में से एक प्लैनेट है अर्थ, जिसके अंदर हम भी हैं आप भी हैं, ठीक। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये चैप्टर ख़त्म किया। इसके अलावा अपन कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी देख लेते हैं, ठीक है। हम्म, आपका ये वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो रहा है, चलो एक आध मिनट और देख लेते हैं, देन ख़त्म हो जाएगा ये चैप्टर, ठीक। थोड़ा कॉपरेट करो आप लोग इसमें। सैटेलाइट क्या होता है? Satellite is a celestial body that moves around the planet in the same way as planets moves around the sun. Satellite क्या होता है? जो प्लैनेट के अराउंड मूव करता है। तो अर्थ का सैटेलाइट क्या है भाई? अर्थ का सैटेलाइट जो है वो आपका मून है। अ ह्यूमन मेड सैटेलाइट, देखो मून जो है वो मैंने पहले भी लास्ट वीडियो में बताया था कि वो अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट है, ठीक है। वेट अ मिनट। इसके अलावा जो है नेचुरल सैटेलाइट के अलावा कुछ ह्यूमन मेड सैटेलाइट्स होते हैं जो इंसान बनाते हैं, ठीक है। नेचुरल सैटेलाइट तो इंसान नहीं बनाते हैं, ह्यूमन मेड को बनाते हैं। Human made satellite is an artificial body, it is designed by scientist to gather information about the universe और फार और for communication. It is carried by rocket and placed in the orbit around the earth. Some of the in, ठीक है, देखो ह्यूमन मेड सैटेलाइट्स भी बिल्कुल नेचुरल सैटेलाइट तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं जो ह्यूमंस बनाते हैं। ह्यूमंस क्यों बनाते हैं? ताकि यूनिवर्स की अच्छे तरीके से स्टडी की जाए। और हमको जो है याद रखना है कुछ इंपॉर्टेंट सैटेलाइट सैटेलाइट्स के बारे में याद रखना है जो कहाँ बनाया गया है, ठीक है। ये बोल सकते हैं कि कुछ इंपॉर्टेंट ह्यूमन मेड सैटेलाइट्स के बारे में हमको याद रखना है। तो ये भी आप क्या करो, आप इंपॉर्टेंट लेके चलो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इसके अलावा अपन दे, देखते हैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग। नील आर्मस्ट्रॉन्ग कौन था? Neil Armstrong was the first person to step on the surface of the moon on twenty first July nineteen sixty nine. देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, आप लोगों ने थ्री इडियट्स देखी होगी तो आप लोगों को सबको पता होगा कि पूछा जाता है कि वो कौन सा ऐसा इंसान था जिसने मून में अपना पहला पैर रखा था, ठीक है। तो Neil Armstrong he was the person जिसने सबसे पहले मून को विजिट किया था, मून में अपना पैर रखा था। इसके अलावा हम देखते हैं कि लाइट, जो स्पीड ऑफ लाइट होती है वो कितनी होती है, तो स्पीड ऑफ लाइट होती है थ्री लाख किलोमीटर पर सेकेंड होती है, ठीक है। थ्री लाख किलोमीटर पर सेकेंड होती है। स्पीड ऑफ लाइट का मतलब है कि जो सन की लाइट होती है उसको अर्थ तक आने में कितना टाइम लगता है। तो जो सन की लाइट होती है वो सन से निकल के अर्थ तक आने में उसको जो टाइम लगता है वो है थ्री लाख किलोमीटर पर सेकेंड का, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देखी है। इसके अलावा भी आप लोग देखो और साथ में जहाँ पर भी जो भी डाउट्स आते हैं उसको आप लोग बताओ, कमेंट सेक्शन में क्लियर करो। और क्वेश्चन आंसर जो है आपके आप लोग बनाने की कोशिश करो। इजी इजी क्वेश्चंस हैं, ठीक है, कि प्लैनेट स्टार से कैसे डिफर होते हैं, ठीक है, सोलर सिस्टम क्या होता है, मैंने आप लोगों को बताया है कि प्लैनेट्स जो होते हैं उनके पास खुद की लाइट नहीं होती, वो स्टार स्टार की लाइट से लीट होते हैं, जलते हैं, जबकि जो सन जो स्टार्स होते हैं उनके पास अपनी खुद की लाइट होती है। इस तरीके से आप लिख सकते हो इसको, ठीक है। उसके बाद फिर अर्थ को यूनिक प्लैनेट क्यों बोलते हैं? Earth is a unique planet because it has life, ठीक है, it has required It has the gases required for the life like oxygen. तो इस तरीके से आप इस इन आंसर्स को लिख सकते हो। मैंने जो जो चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट मार्क कराई है वो सब यहाँ आपको कहीं ना कहीं से मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि आप एम सी क्यूज़ में देख लो तो आपका ए है the planet known as the twin sister of earth, ठीक है। तो ये क्या है आपका वीनस है। तो इस तरीके से आप मार्क करते हुए चलो, आपसे सारे के सारे क्वेश्चंस बनेंगे। फिर भी यदि कोई नहीं बनता तो आप कमेंट सेक्शन में लिखो, वो हम लोग देखेंगे, पूरे की पूरी कोशिश करेंगे। और तब तक कि अच्छे अच्छे से पढ़ाई करो, हैप्पी रहो, हेल्दी रहो। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकॉन प्रेस करो और जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, क्योंकि ज्ञान हमेशा बांटने से बढ़ता है, ठीक है। Good bye, take care, see you soon, bye bye.